Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, आज हम लोग बनाएंगे सूजी की गुजिया। इस गुजिया को बनाने का दो तरीका मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, तो आप लोग video को ध्यान से देखिएगा और ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इस गुजिया को बनाने के लिए सबसे पहले हमें डो तैयार करना होगा, जिसके लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है 300 ग्राम मैदा। मैदे की क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है। साथ में मोवन के लिए हम यहाँ पर डालेंगे एक कप घी। 300 ग्राम मैदे में मैंने यहाँ पर 100 ग्राम घी का यूज़ किया है। घी को मैदे में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, जिससे कि आपकी गुजिया काफ़ी ज़्यादा खस्ता बनती है और घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है गुजिया का। बाकी आप डालडा घी या फिर रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। मैदे को इस तरीके से मुट्ठी बांध करके चेक कर लीजिए और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालते हुए डो तैयार करेंगे। तो ध्यान रखिए कि हमें यहाँ पर मीडियम डो तैयार करना है, जैसे रोटी के लिए हम बनाते हैं सेम वैसा ही। बहुत ज़्यादा डो हार्ड हो जाएगा तब भी हमें प्रॉब्लम होगी और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहता है ना तब भी जो है दिक्कत होती है। तो ये डो हमारा तैयार हो गया है। आप जो है अपनी उंगली को प्रेस करके चेक कर सकते हैं डो को। अब हम डो को जो है ना ढक करके रख देते हैं किसी भी कपड़े या फिर आप बर्तन से ढक दीजिए ताकि ये सूखे नहीं। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट स्टेप पे एक बर्तन गर्म होने के लिए रखेंगे और इसमें ऐड करेंगे एक कप घी। तो ये 100 ग्राम घी लिया हुआ है मैंने और घी जैसे ही अच्छी तरह से गर्म हो जाए, पिघल जाए, उसके बाद यहाँ पर हम लोग ऐड करेंगे इसमें सूजी। तो ये मैंने 150 ग्राम सूजी लिया हुआ है, 100 ग्राम घी और 150 ग्राम सूजी। गैस का फ्लेम एकदम लो रखेंगे और सूजी को मिक्स करते हुए रोस्ट करेंगे। 6 से 7 मिनट या फिर कम ज़्यादा का टाइम लगेगा। जैसे ही सूंधी सूंधी सी खुशबू पूरे घर में फैलने लगे और सूजी का कलर चेंज हो जाए डार्क गोल्डन, तो सूजी को हम निकाल करके एक बर्तन में साइड में रख देंगे। वापस उसी बर्तन को रखा है मैंने और इसमें हम ऐड करेंगे हाफ कप पानी। साथ में यहाँ पर हम ऐड करेंगे एक कप चीनी, जो कि वेट की बात करें तो 150 ग्राम है। मिक्स करते हुए हमें यहाँ पर थोड़ी देर तक पकाना है ताकि हमारी चीनी पिघल जाए और गाढ़ी हो जाए थोड़ी सी। तो आप देखोगे लगभग 2 मिनट बाद कि आपकी ये जो है ना कुछ चाशनी की तरह बन गई है। ये देखिए गाढ़ा गाढ़ा सा। तो गैस का फ्लेम लो रखेंगे और इसमें हम लोग ऐड करेंगे सूजी जो हमने रोस्ट करके रखा हुआ था। सूजी को हम लोग मिक्स कर देंगे और उसके बाद जो है यहाँ पर हम ऐड करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट यहाँ पर आप बारीक चॉप करके यूज़ करिएगा। मैंने यहाँ पर लिया है काजू, बादाम और पिस्ता। क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है या फिर आप अपने मनपसंद किसी भी ड्राई फ्रूट को यूज़ कर सकते हैं इस रेसिपी में। साथ में हम लोग यहाँ पर किशमिश ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे।
मिक्स करते हुए हमें दो मिनट तक पकाना है। ध्यान रखिए कि गैस का फ्लेम लो रखना है। लो फ्लेम पे धीरे धीरे पकेगा तो बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। साथ में कलर के लिए हम यहाँ पर ऐड करेंगे केसर का पानी। तो कुछ धागे जो है ना केसर के पानी में डाल दीजिए, कलर आ जाएगा। साथ में हम लोग खुशबू के लिए यहाँ पर आधा चम्मच इलायची पाउडर ऐड करेंगे। अगर नहीं है पाउडर तो आप यहाँ पर इलायची को कोट करके भी यूज़ कर सकते हैं। सभी चीज़ों को मिक्स कर दीजिए, बहुत ही प्यारा सा कलर दिख रहा है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे क्योंकि ये सूजी है, जैसे जैसे ठंडी होगी तो ये ड्राई हो जाएगी। तो फ्लेम ऑफ करने के बाद इसे हम लोग मिक्स करते रहेंगे और जब ये ठंडा होगा उसके बाद आप देखोगे कि इसका कलर जो है हल्का सा चेंज हो गया है और ये काफ़ी ड्राई हो गया है, कुछ इस तरीके से हो चुका है। तो चलिए अब हम लोग जो है बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल में लिया हुआ है एक चम्मच मैदा। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे। इस घोल का यूज़ करके जब हम गुजिया बनाएंगे तो आपकी गुजिया बिल्कुल भी फटती नहीं है। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया हुआ है मैदे का डो जो हमने तैयार करके रखा था। थोड़ा सा डो हम लोग तोड़ लेंगे। तो मैदा जब आप काफ़ी देर के लिए रख देते हो ना तो ये थोड़ा सा ड्राई हो जाता है, तो इसे हम लोग मसल मसल करके चिकना कर लेंगे। उसके बाद हमें इसे छोटे छोटे भाग में डिवाइड कर लेना है और फिर हम लोग गुजिया बनाने के लिए चलेंगे। तो सबसे पहले क्या करिए, लोई जो है गोल करके तैयार कर लीजिए। इस तरीके से हल्का सा प्रेस कर दीजिए और बेलन से बेल लेंगे। तो ध्यान रखिए कि इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, नॉर्मल बेलना है। तो ये गोल बेल करके रेडी हो गई है। आप किसी भी साइज़ का इसे बेल सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक सांचा लिया हुआ है। पहले आपको सांचे से बनाना बता देती हूँ, उसके बाद फिर बिना सांचे के बताऊँगी। तो सांचे के ऊपर जो है यहाँ पर रख लीजिए अच्छी तरह से, बीच में थोड़ा सा प्रेस करिए और एक चम्मच से डेढ़ चम्मच स्टफिंग यहाँ पर हम लोग डालेंगे और घोल को किनारे किनारे में लगा देंगे। ये घोल जो है ना एकदम चिपका देता है आपकी गुजिया को, क्योंकि जो हमने यहाँ पर मैदा गूँथते समय घी डाला है ना, उसे जो है ना चिपकता नहीं है जल्दी से। तो प्रेस करिए और आपकी ये गुजिया हो गई है तैयार। बढ़िया सी दिख रही है ना। तो चलिए अब मैं आपको जो है इसी तरह से बिना मशीन के गुजिया बनाना बताती हूँ। तो सबसे पहले हम इसे भी बेल करके तैयार कर लेते हैं और उसके बाद जो है इसे अपने हाथ में उठाइए और इसके बीचों बीच में एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग डालिए और किनारे किनारे में जो है इसके जो है हमें फिर से मैदा लगाने की ज़रूरत होगी। तो इस तरीके से मैदा लगा लीजिए। यहाँ पर हम थोड़ा सा ज़्यादा लगाएंगे घोल मैदे का। अच्छी तरह से इसे कवर कर देंगे पलट करके। और डिज़ाइन बनाने के लिए यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, कांटा चम्मच का यूज़ करेंगे। इस तरीके से आप कांटा चम्मच लीजिए, किनारे किनारे में हल्का हल्का सा प्रेस करिए तो आपकी ये गुजिया का डिज़ाइन तैयार हो जाता है। दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे।
गुजिया फ्राई करने के लिए ऑयल गर्म होने के लिए रखेंगे। तो आपका ऑयल जो है ना नॉर्मल गर्म होना चाहिए, हल्का सा बबल्स उठने लगे ऑयल से, फिर हम गुजिया फ्राई करने के लिए डाल देंगे। गैस का फ्लेम लो और मीडियम के बीच में रखेंगे। पहले डालने के बाद हम गुजिया को अलट पलट नहीं करेंगे एक से डेढ़ मिनट तक। उसके बाद फिर जो है अलट पलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। एक बार गुजिया को फ्राई करने में छः से सात मिनट या कम ज़्यादा का टाइम लगेगा। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा सा डार्क गोल्डन कलर गुजिया का दिख रहा है, या फिर आप कहो कि लाइट ब्राउन सा कलर दिख रहा है। गुजिया फ्राई हो गई है। इसी तरीके से बाकी गुजिया फ्राई करेंगे और अपनी पूरी फैमिली के साथ हम लोग इसे इंजॉय करेंगे। उम्मीद है रेसिपी आपको पसंद जरूर आई होगी। वीडियो को लाइक करिएगा। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.